सभी साथियों को मेरा नमस्कार। स्वागत है आप सभी का आज 16 मार्च के जनसत्ता विश्लेषण में। ये वीडियो देर से अपलोड हो सकती है क्योंकि मैं अभी कुछ दिन के लिए बिज़ी रहूँगा और इंटरनेट कनेक्टिविटी की कमी के कारण मैं वीडियो को टाइम से अपलोड नहीं कर पाऊँगा। तो क्षमा चाहता हूँ, शायद आपको ये वीडियो मंडे के पास ही मिले। चलिए शुरू करते हैं आज का जनसत्ता विश्लेषण। प्रथम पृष्ठ पे हमारी जो खबर है वो इलेक्टोरल बॉन्ड्स को लेकर है। जैसे कि हम जानते हैं, इलेक्टोरल बॉन्ड योजना 2018 में शुरू की गई थी और 2018 में शुरू की गई इस योजना को बेसिकली चुनावी फंडिंग एक नए तरीके से करने का प्रयास करा गया था। एक ऐसा तरीका जिसमें जो भी व्यक्ति चुनावी पार्टियों को पैसा दे रहा है उसकी पहचान को गुप्त रखा गया, ठीक है, उसकी पहचान को गुप्त रखा गया, उसकी पहचान को इलेक्टोरल बॉन्ड्स के माध्यम से सीक्रेट रखा गया। हालाँकि सुप्रीम कोर्ट ने इस मैटर में दखल करी है और सुप्रीम कोर्ट ने इस डेटा को बाहर ले आई है। एसबीआई जो कि केयर टेकर थी इलेक्टोरल बॉन्ड्स की, सुप्रीम कोर्ट का ये पहल था ट्रांसपेरेंसी को लेके। सुप्रीम कोर्ट ने कहा जब इस जनता को नहीं पता है कि उसके आ, जो उसके द्वारा चुने गए पार्टियाँ हैं, उसके द्वारा चुने गए लोग हैं, वो कितना फंडिंग ले रहे हैं, कहाँ से ले रहे हैं, तो ये किसी भी डेमोक्रेसी के लिए ट्रांसपेरेंसी बिल्कुल नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने सरकार की एवं एसबीआई की फटकार लगाते हुए भी इलेक्टोरल बॉन्ड्स को लेकर बहुत जल्द ही फैसला सुनाया। सुप्रीम कोर्ट ने शुक्रवार को भारतीय स्टेट बैंक से कड़ी नाराज़गी जताते हुए उसे चुनावी बॉन्ड की विशिष्ट अक्षर अक्षरांकीय संख्या, मतलब जो अक्षर आपके जो बेसिकली जैसे जानते हैं ना हर चीज़ के कोड होता है, है ना, कोई रिसिप्ट होती है, रिसिप्ट में नंबर होता है, तो ऐसे ही इलेक्टोरल बॉन्ड्स के स्पेशल जो आइडेंटिफिकेशन नंबर थे वो मांगे हैं, है ना। अल्फा न्यूमेरिक नंबर्स होते हैं, बिल्कुल जो एग्जैक्टली बता देंगे कौन सी एंट्री कब हुई है। तो खुलासा करने का आदेश दिया। प्रधान न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली संविधान पीठ ने बैंक को नोटिस जारी कर पूछा है कि पूर्व में विशेष संख्या का ब्यौरा क्यों नहीं दिया गया। संविधान पीठ में न्यायमूर्ति संजीव खन्ना, न्यायमूर्ति बी आर गवई, न्यायमूर्ति जी बी परदीवाला और न्यायमूर्ति मनोज मिश्रा भी शामिल थे। उन्होंने बॉन्ड की विशेष संख्या का खुलासा नहीं किया जो हर हाल में करना होगा। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि चुनाव आयोग की वेबसाइट पर अपलोड करने के लिए ब्यौरा जरूरी है। शीर्ष अदालत ने आदेश के बाद एसबीआई और चुनाव आयोग ने अदालत में चुनावी बॉन्ड दस्तावेज पेश कर दिए थे। असल में नाम तो इलेक्टोरल बॉन्ड के दे दिए हैं एसबीआई ने, मगर जो अल्फ़ा न्यूमेरिक कोडिंग होती है, एग्जैक्ट कोडिंग किसी भी चीज़ की होती है कोडिंग, वो ज़रूरी होती है जानने के लिए कि कौन सी फाइल है, कब की एंट्री है, क्या है। तो एसबीआई ने अब जाके वो दिया है। चलिए आगे आते हैं हमारे संपादकीय वाले पृष्ठ पे। संपादकीय हमारे सामने आज है चीन की सैन्य रणनीति में मालदीव। जैसे कि हम जानते हैं कि मालदीव में पिछले कुछ समय से भारत को लेके कुछ ठनी हुई है। मालदीव के मोइज़ू साहब जो हैं वो कुछ खुश नहीं दिख रहे हैं भारत को लेकर। इसी को लेकर ये आर्टिकल है। हाल ही में चीन और मालदीव के बीच एक रक्षा समझौता हुआ है, जिसके अनुसार चीन मालदीव को सैन्य सहायता देने के साथ उसकी सेना को भी प्रशिक्षण देगा। अभी तक मालदीव की सुरक्षा और सैन्य प्रशिक्षण में भारत की भागीदारी होती थी। मालदीव एक छोटा सा देश है, लेकिन हिंदी महासागर के बहुत बड़े क्षेत्र में उसके द्वीप फैले हुए हैं। यह हिंद महासागर से उस अहम हिस्से से है जहाँ वैश्विक शिपिंग लाइन गुजरती हैं। शी जिनपिंग के आर्थिक, विदेश और सुरक्षा नीति के लक्ष्य कहीं और अधिक महत्वाकांक्षी और विस्तृत हैं तथा उनके खास लक्ष्यों में चीन को समुद्री महान शक्ति बनाना शामिल है। साथ ही हम जानते हैं कि मालदीव जो हमारा लक्षद्वीप द्वीपों के पास में पाया जाता है। अगर हम बात करें कि ये हमारा भारत है और ये हमारा लक्षद्वीप है, तो मालदीव यहाँ पे है, बिल्कुल नज़दीक में पाया जाता है। इवन अगर आप देखें तो मालदीव और जो लक्षद्वीप के मिनिकॉय आइलैंड्स हैं, जो लक्षद्वीप में मिनिकॉय आइलैंड्स हैं, इन दोनों के बीच में कॉमन चीज़ है और वो कॉमन चीज़ है दिवेही भाषा। ये यहाँ की लोकल डायलेक्ट वाली भाषा है, दिवेही नाम है इसका। और दिवेही भाषा जो होती है यहाँ के लोकल लोग बोलते हैं, ये इन दोनों जगह पे कॉमन है दिवेही। तो ये भी आप ध्यान रखिएगा। अब हालांकि कुछ चीज़ें हैं जो उन लोगों को समझ में नहीं आ रही हैं, तो हर राष्ट्र इंडिपेंडेंट है अपना काम करने के लिए। समुद्र में आवागमन के प्रमुख मार्ग की एस एल ओ सी कहा जाता है। संचार के ये समुद्री रास्ते वैश्विक अर्थव्यवस्था के परिचालन के लिए बेहद महत्वपूर्ण माने जाते हैं। भारत का विशाल प्रायद्वीप और इसके चारों ओर फैली द्वीपीय श्रृंखला की सामरिक अवस्थी की अवस्थिति के कारण यह क्षेत्र समुद्री सुरक्षा की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है। मालदीव के आसपास के एस एल ओ सी का वैश्विक समुद्री व्यापार के लिए व्यापक रणनीति महत्व है। हिंद महासागर में किसी भी देश की तटीय सीमा भारत जैसी नहीं है। हिंद महासागर पश्चिम में यूरोप और पूर्व एशिया देशों को मिलाता और भारत को केंद्रीय स्थिति में लाता है। हिंद महासागर के तटों से चीन बहुत दूर है और उसके हमेशा यह डर बना रहता है कि भारत के सहयोग के से अमेरिका हिंद महासागर से उसकी आपूर्ति लाइन को काट कर उसे कभी भी अलग थलग कर देगा। देखिए, चीन तो वैसे हम जानते हैं कि अपनी एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी जो उसकी विस्तारवादी नीति है उसको आक्रामक रूप से फॉलो कर रहा है। ठीक है, साउथ चाइना सी में हम देख चुके हैं, साउथ चाइना सी में आ, कैसे चीन ने दबदबा बनाया हुआ है अपना, है ना।
चाइना अपना जो, हमारा जो सी रूट होता है, इसे भी कैप्चर करने के प्रयास में है। अब मालदीव ने गलती कर दी है, मालदीव ने इंडिया से दुश्मनी करके इसे कहते नहीं है कि आप कभी कभी कुछ गलत निर्णय ले जाते हैं। अब चाइना देखिए, ये बात तो सच है कि इंडिया और यूएसए, इंडिया और यूएसए मिलकर अपनी तो भाई आर्मी और नेवी को स्ट्रॉन्ग कर ही रहे हैं, क्योंकि चाइना तो आज नहीं तो कल कुछ भी कर सकता है। चाइना को ये डर है, इसलिए उसने मालदीव से दोस्ती कर ली, जैसे श्रीलंका से भी करी थी, है ना, जैसे आपका पाकिस्तान से भी करी थी, चाहे वो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के रूप में हो या वो बंदरगाह खरीदने के लिए हो, वगैरह वगैरह। माना जाता है कि चीन की नौसेना समुद्री क्षेत्र में एक, एक दुर्जय सैन्य बल है और वह पश्चिमी प्रशांत हिंद महासागर और यूरोप के आसपास के व्यापक जल क्षेत्रों में बड़ी संख्या में अभियान चला रही है। इसके साथ ही सहायता कूटनीति के नाम पर भारत से लगे देश में चीन नियंत्रित बंदरगाहों और सैन्य सुविधाओं के विकास से भारत के रणनीतिक हितों और क्षेत्रीय सुरक्षा को लगातार चोट पहुँचा रहा है। श्रीलंका का हम्बनटोटा, बांग्लादेश का चिटगांव बंदरगाह और म्यांमार के सितवई परियोजना समेत मालदीव के कई निर्जन द्वीपों पर चीनी कब्जे से भारत की सामरिक और समुद्री सुरक्षा की चुनौतियाँ बढ़ गई हैं। मालदीव चीन की महत्वाकांक्षी परियोजना बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का हिस्सा है। आर्थिक भागीदारी के साथ ही चीन यह भी सुनिश्चित कर रहा है कि चीन फर्मों द्वारा संचालित टर्मिनल और वाणिज्यिक क्षेत्रों वाले रणनीतिक रूप से स्थित विदेशी बंदरगाहों का उपयोग करने से उसकी सेना द्वारा किए जा सकें। अब देखिए चीन क्या कर रहा है, आपको आपके देश में आके रोडें बना के दे रहा है, है ना, उनको बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव जो बी आर आई है चाइना का, उससे जोड़ रहा है। चाइना क्या कर रहा है, आपके देश में जो आपका देश है उसमें बंदरगाह बना के दे रहा है। बंदरगाह क्यों दे रहा है? ये बोल रहा है कि भैया जहाज़ आपके आएंगे जाएंगे तो आपकी अर्थव्यवस्था भी मजबूत रहा करेगी, ये तो कह रहा है। पर असल में चाइना क्या कर रहा है ना, अगर कभी उसे मिलिट्री वाला काम हो जाए, और चाइना ये भी जानता है कि आप कभी भी यार पेमेंट है, अरे चाइना कोई फ्री में थोड़ी बना रहा है, चाइना पेमेंट ले रहा है चीज़ के लिए, लोन दे रहा है। और चाइना को ये भी पता है कि जिन जिन लोग को लोन दे रहा है ना, ये कभी वापस नहीं दे पाएंगे, तो हम इस लोन की पॉलिसी के अंतर्गत वो जगह पूरी कैप्चर कर लेंगे। हम्बनटोटा पोर्ट श्रीलंका में क्या हुआ, ऐसे ही ले लिया चाइना ने, है ना। अब देखना अब क्या होगा, चाइना अपनी आर्मी के मूवमेंट को इन्हीं मार्गों के सहारे और बढ़िया कर देगा। बंदरगाह में नेवी शिप आ सकेंगे, उसे खड़े हो जाएंगे आके, रोड के माध्यम से आर्मी घूम पाएगी, वगैरह वगैरह।
ठीक है, अरब सागर में ग्वादर बंदरगाह प्रबंधन एक चीनी सरकारी कंपनी द्वारा किया जा गया है। यह बंदरगाह फारसी खाड़ी से आने वाले महत्वपूर्ण शिपिंग मार्गों के करीब स्थित है। श्रीलंका का हम्बनटोटा बंदरगाह एशिया और यूरोपीय अंतर्राष्ट्रीय शिपिंग मार्गों सुएज नहर और मलक्का जल जल डमरू मध्य के करीब है। मलक्का जल डमरू मध्य मध्य पूर्व और पूर्व एशिया के बीच सबसे छोटा समुद्री मार्ग है, जो एशिया, मध्य पूर्व और यूरोप के बीच परिवहन के समय और लागत की काम और लागत को कम करने में मदद करता है। मलक्का जल डमरू मध्य पर चीनी निर्भरता बनी हुई है और इस समुद्री मार्ग को लेकर चीन संशय में रहा है, क्योंकि अमेरिकी नौसेना इंडो पैसिफिक और मध्य पूर्व में बहुत मजबूत है तथा यही एकमात्र बल है जो एल एस ओ सी की सुरक्षा सुनिश्चित करने में सक्षम है। देखिए, चीन जो है ना, अभी आपका इधर आपका हम्बनटोटा हो गया, दूसरी तरफ अफगानिस्तान के पास में ग्वादर हो गया बंदरगाह आपका। ऐसे ही प्रयास कर रहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा बंदरगाह को कैप्चर कर ले और ट्रेड रूट तो इसी बहाने उसके हाथ में आ ही जाएगा। अगला आर्टिकल है कीमत का चुनाव। चुनाव नज़दीक आने पर सरकारों की तरफ से लोग लुभावने योजनाएं, परियोजनाएं के अनावरण, वस्तुओं की कीमतें में कमी कमी आदि की घोषणा में कमी आदि की घोषणा करना कोई नई बात नहीं है। पेट्रोल और डीजल के देखिए दाम दो रुपये गिरा दिए वगैरह वगैरह। पिछले दो वर्ष से पेट्रोल डीजल की कीमत स्थिर बनी हुई थी। हालांकि इस बीच कई बार कच्चे तेल की कीमत में उतार देखा गया। उसके मद्देनज़र मांग की जाती रही कि पेट्रोल डीजल की खुदरा कीमतें भी कटौती की जाना चाहिए। मगर तो सरकार ने तर्क दिया कि तेल के दाम थे में कटौती इसलिए नहीं की जाएगी क्योंकि ताकि इसके तेल कंपनियों को हुए घाटे की भरपाई हो सके। अच्छा देखिए, ये सर में देखिए कि आज तक जो है पेट्रोल के प्राइस जो क्रूड ऑयल के मिल रहे थे वो तो मार्केट में कम ही हो रहे थे, बीच में बहुत बार कम हुए हैं। तब भी जनता ने मांग करी है कि तेल जब कम में आ रहा है तो भैया आप हमें कम में बेचो ना, मगर तो सरकार ने नहीं करा। बहाना क्या मारा कि भैया अभी तो कंपनियों को घाटा हुआ था वो भरपाई कर रहे हैं, उससे प्रॉफिट लेंगे। अब इलेक्शन पास में आ रहा तो कम कर दिया। तो ये लेखक हमारे यही कहना चाह रहे हैं कि चुनाव पास में आते ही ऐसे लुभावने ऑफर करे जाते हैं। तेल की खुदरा कीमतों में बढ़ोतरी का असर महंगाई पर भी पड़ता है, इसलिए महंगाई पर काबू पाने के लिए तेल को खुदरा कीमतें संतुलित करने के सुझाव दिए जाते हैं। मगर विचित्र है कि खुदरा महंगाई चिंताजनक स्तर पर पहुंच जाने के बावजूद सरकार ने तेल की कीमतों को कम करने पर विचार नहीं किया। सबसे अधिक आरोप तेल पर लगाने वाले उत्पादन शुल्क लेकर उठता रहा है। मतलब देखिए, हम जानते हैं कि सब इलेक्शन के पास में आने के बाद सरकारें ऐसा करती हैं। आगे आते हैं अब बेहतरी की उम्मीद। किसी भी देश में आम लोगों के जीवन स्तर में कई बार बेहतरी से यह आंका जाना चाहिए कि वहाँ की सरकार और उस जनता के जीवन स्थितियों में सुधार के लिए वादे पर वास्तव में कितना काम हुआ। भारत में पिछले कई वर्ष से राजनीतिक बहसें और चुनावी मुद्दे हैं के रूप में विकास एक बड़ा मुद्दा रहा। आए दिन अर्थव्यवस्था से लेकर अन्य कई मोर्चों पर बेहतरी की तस्वीर पेश की जाती है।
जाती है। ठीक है, देखिए हम देखें कोई भी देश में अगर विकास जनता का हो रहा है, इसका मतलब दो नैरेटिव सेट होने चाहिए। पहला नैरेटिव क्या है कि जनता भी तो आपका जो मांग कर रही है सरकारें उसे पूरा कर रही हैं, जो कि अच्छी बात है। इस तुलनात्मक रूप से सुधार कहा जा सकता है। मतलब कि आपके अगर देखें भारत का स्थान में एक अंक का सुधार, जो भी मानव विकास रिपोर्ट आई थी, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स होता है, मानव विकास रिपोर्ट कहते हैं इसे, ये आपका ना यूएन संयुक्त राष्ट्र जारी करता है। तो इसमें हमारा जो है ना रैंकिंग है ना, वो पिछली बार के मुकाबले अच्छा हुआ है। ठीक है, रैंकिंग जो है हमारा, इसका मतलब कि हमारी सरकार जो है ना वो हमारे मानव विकास में अपना कंट्रीब्यूशन दे रही है। हालांकि सूची में शामिल कुल देशों की संख्या के लिहाज से ये कोई बड़ा अंतर नहीं है, लेकिन बेहतरी की तस्वीर को देखते हुए भविष्य के लिए उम्मीद जरूर पैदा होती है। एक उल्लेखनीय सुधार लैंगिक असमानता सूचकांक के मामले में आई है, जिसने दो हज़ार बाईस में भारत को सौ आठवें एक सौ आठवें आठवें स्थान पर रहा। दो हज़ार इक्कीस में भारत को इस मामले में एक सौ बाईसवें पायदान पर जगह मिली थी। देखिए ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स रिपोर्ट हमारे एग्जामिनेशन के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर आप प्रारंभिक परीक्षा की बात कर रहे हैं, मुख्य परीक्षा की बात कर रहे हैं, मुख्य परीक्षा में लिखने के लिए कंटेंट मिल जाता है और प्रारंभिक परीक्षा में एमसीक्यू सॉल्व हो जाते हैं। इसलिए ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स आपका प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऐसे में भी काम आ जाता है, ज़रूर पढ़िएगा। ये राजनीतिक पृष्ठ है, हम इसमें नहीं जाएंगे। और इसके अलावा जो भी खबरें हमने यहाँ पर डिस्कस नहीं करी हैं, क्योंकि हम यहाँ पर स्ट्रिक्टली जनसत्ता का एक क्विक एनालिसिस करने का प्रयास कर रहे हैं। आप वेबसाइट पर जाके current affairs को पढ़ सकते हैं। डिटेल में हमने बताया हुआ है विद एक्सप्लेनेशन। वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं अमान मिश्रा कल फिर आऊँगा एक नई वीडियो के साथ। आपका दिन शुभ हो।